नमस्कार दोस्तों, फिर से एक ऐसा मुद्दा जो इस समय YouTube पे काफी चल रहा है और ये सर्कुलर आपने देखा होगा, एक लाख पदों का सरकारी नौकरियों का पूरा सरकार की तरफ से एक आदेश जारी हुआ है जो अब तक आपने देख लिया होगा। ये कल आ गया था, कल पे कल ही मैं इसके बारे में सारी चीजें जान चुका था, पढ़ चुका था। इस पर मैं वीडियो नहीं बनाना चाह रहा था, उसका मैं कारण आपको बताऊंगा, लेकिन लगातार आप लोग काफी डिमांड करते आए। मुझे पर्सनली इतने सारे बच्चों ने ये पीडीएफ भेज दी कि सर आप इसके बारे में कुछ कहिए, कुछ बताइए, बड़ा कंफ्यूजन है क्योंकि यूट्यूब पे लगातार वीडियोस की बमबारी हो रही है एक लाख सरकारी भर्तियों को लेकर। सब अपना अपना अनुमान लगा रहे हैं, अपने अपने हिसाब से सारी चीजें समझा रहे हैं, कुछ लोग कंफ्यूज भी कर रहे हैं, काफी सारी चीजें यहाँ पे चल रही हैं। तो बहुत कम समय में मैं आपको पूरा खेल समझाता हूं कि आखिर चल क्या रहा है, आखिर हो क्या रहा है, कितने पद खाली है, patwari का क्या है, एसआई का क्या है, constable का क्या है, आबकारी निरीक्षक, आबकारी आरक्षक, हर चीज के बारे में बहुत कम समय में मैं आपको पूरी जानकारी देता हूं। पूरा वीडियो एंड तक देखना, आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, एकदम स्पष्ट हो जाएगा और अब आप खुद समझ जाओगे कि अच्छा ये सारी चीजें चल रही है, ये हो रहा है, जो बहुत आसान तरीके से मैं आपको समझाता हूं। देखिए हर चीज की शुरुआत कहां से हुई, मैं इसको हटाता हूं, पहले आपको बेसिक से समझाता हूं कि आखिर ये सबकी चर्चाएं जो है शुरू कहां से हुई। कल एक आदेश आपने देखा होगा, ये खूब कल वायरल हो रहा था और लगभग सभी लोगों ने इसको देखा होगा। मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग, ये 37 पेजेस का 16 नवंबर 2022 को ये आदेश जारी हुआ और ये सारे मध्य प्रदेश के अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव, मध्य प्रदेश शासन, शासन के समस्त विभाग, मंत्रालय, सबको ये जारी किया गया है। और लगातार एक चीज जो हम कई बार सुनते आए हैं, प्रदेश में एक लाख रिक्त पदों पर भर्ती किए जाने के संबंध में ये जो आदेश है सिर्फ तृतीय श्रेणी के जो पद होंगे केवल उन लोगों के लिए है। इस विभाग का पत्र दिनांक 14 सितंबर 2022। अब देखो इसमें क्या है, प्रदेश में एक लाख रिक्त पदों पर भर्ती करने के वित्त विभाग के परिपत्र दिस एंड दिस के हिसाब से भर्ती करने हेतु विभाग द्वारा दिए गए परामर्श के आधार पर। देखो सबसे पहली चीज, अगर भर्ती करनी है तो जो हमारा सेंट्रल का वित्त विभाग है, है ना, वित्त विभाग से परमिशन लेनी पड़ती है, वित्त विभाग फिर परमिशन देता है, फिर सारे विभागों को उसका आदेश जारी होता है, सब अपने अपने पद बताते हैं कितने पद खाली हैं, उसके बाद फिर प्रक्रिया चालू होती है। अभी तक एक चीज और थी कि पांच प्रतिशत से ज्यादा खाली पदों की भर्ती आप नहीं कर सकते, उस पर बैरियर लगा हुआ था। आज की एक बहुत अच्छी खबर है, कल इसका आदेश जारी हो चुका है, वो परसेंटेज लिमिट हटा दी गई है। एक बार के लिए कोई भी विभाग मन चाहे जितने पद खाली हैं उसका कितना भी प्रतिशत वो भर सकते हैं, पांच प्रतिशत की लिमिट हटा दी गई है।
ठीक है, एक चीज तो आपकी ये क्लियर हो गई। अब इसमें क्या है, इसमें देखो भयंकर कंफ्यूजन है कि अगर मात्र 50 पद हैं तो उसका क्या, 50 से 100 है तो क्या, 500 है तो क्या। इसके लिए इन्होंने सारी चीजें यहाँ पे दिखाई। देखो मैं आपको ये समझाता हूं। सीधी भर्ती के रिक्त पद, इनके बारे में चलो मैं आपको थोड़ी देर से बताता हूं। और ये पूरी 37 पेज की पीडीएफ है जिसमें आपको हर चीज एकदम डिटेल में दी हुई है, सारी बातें आपको यहां पे दी हुई है कि विभाग का नाम, श्रेणी, वर्ग, पदनाम, पदोन्नति सहित कितने पद है, सीधी भर्ती, फिर कैटेगरी वाइज कितने पद, रिक्त पद, हर चीज की बहुत डिटेल में, बहुत ज्यादा डिटेल में सारी जानकारी दी हुई है। ये आपने पीडीएफ देख ली होगी, नहीं देखी है हम इसको हमारे TELEGRAM पे शेयर करा देंगे, आप देख लेना। जितना देखोगे कंफ्यूज होंगे। अब इसको मैं खत्म करता हूं। अब मैं आपको मुद्दे की बात बताता हूं कि आखिर चीजें चल क्या रही है। इसको हटाते हैं और अब जो चीज मैंने आपके लिए पूरी तैयार करी है वो मैं आपको दिखाता हूं। इसको थोड़ा ध्यान से आप सुनते जाना, ठीक है। पहली चीज कि विभाग को यह आदेश जारी हुआ कि आप देखो क्या होता है, कोई भी चीज के लिए स्वीकृति लेनी पड़ती है। कितने पद खाली हैं उसमें से कितने खाली, पहले तो यह होता है कि टोटल उस विभाग में कितने लोग काम कर सकते हैं, फिर उसमें से पद कितने खाली है, फिर उसमें से भर्ती कितने की करनी है, ये तीन चरण यहां पे होते हैं। तो ये आदेश जारी हुआ, इसको छोड़ते हैं। आज की खबर है जो आप यहां पढ़ सकते हो, विभाग भर सकेंगे 5% से अधिक रिक्त पद, है ना। सरकार का अहम कदम, नए प्रविधान के अनुसार सभी विभागों को कार्यवाही के निर्देश, है ना। इन पदों पर भर्तियां होंगी जो आप यहां पे देख सकते हो। फिलहाल एनएमएस, एनएमएम, एनएमएम है 2576, उपयंत्री, इसका फुल फॉर्म मुझे नहीं पता, मैंने अभी जस्ट यहां पढ़ा है। उपयंत्री 2189, कृषि विस्तार अधिकारी अठारह सौ बावन, पंचायत सचिव अठारह सौ इक्यावन, सहायक विकास अधिकारी एक हजार तिरसठ, वन रक्षक सत्रह सौ बहत्तर, स्टाफ नर्स सत्रह सौ तेईस, patwari सोलह सौ अड़तीस। ठीक है, patwari की भर्तियां काफी कम है क्योंकि हम इसको बहुत ज्यादा सुनते आ रहे थे, लेकिन मैं आपको बता दूं पद बढ़ेंगे। ठीक है, सत्तर हजार आठ सौ इक्यावन पद रिक्त हैं तृतीय श्रेणी के, चौंतीस हजार तीन सौ नौ भर्ती शिक्षकों की होगी, अड़तालीस परसेंट तो यही पद हो गए, भर्ती शिक्षकों की प्रदेश में होनी है। अब यहां पे आप देख सकते हैं तृतीय श्रेणी में कितने पद रिक्त हैं, इसको छोड़ते हैं। अब यहां पर आप एक चीज और समझें, जो मैंने आपसे कहा कि विभागों को एक बार में अधिकतम पांच प्रतिशत की सीधी भर्ती की बंधन जो थी उसको छूट दे दी गई है। अब तृतीय श्रेणी के राज्य, संभाग, जिला स्तरीय संवर्ग के रिक्त पद सीधी भर्ती पांच प्रतिशत से अधिक भर्ती कर सकेंगे। 2022-23 में तिरसठ हजार चार सौ इकतीस पदों पर भर्ती होगी। दूसरे चरण में 2023 से 2024 में पांच हजार दो सौ उनहत्तर पर भर्ती होगी। तीसरा चरण 2024 से 2025 का चलेगा, इक्कीस सौ इक्यावन पदों की भर्तियां होंगी। सबसे ज्यादा अगर वैकेंसी आनी है संख्या के मामले में देखा जाए तो शिक्षक, शिक्षकों की वैकेंसी आनी है, चौंतीस हजार तीन सौ नौ शिक्षकों की भर्तियां आनी है।
वित्त विभाग की सहमति मिलते ही सामान्य प्रशासन विभाग ने शुक्रवार को सभी विभागों को नए प्राविधान के अनुसार कार्रवाई के निर्देश दे दिए। यानी सारी चीजों की प्रक्रिया काफी तेजी से चल रही है। आप अपने मन से यह संदेह निकाल दो कि वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी। अब अगर आप संदेह कर रहे हो तो आप अब गलत हो। वैकेंसीज आएंगी, ये अब एकदम कंफर्म हो चुका है। आपको अब बहुत जल्दी कुछ नोटिफिकेशंस मिलने वाले हैं, कुछ अगले हफ्ते में, कुछ उसके अगले हफ्ते में, और लगातार अब आपको कुछ ना कोई नोट, कोई ना कोई नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। अब तो आप बस खुद से ये पूछना चालू कर दो कि आप कितने तैयार हो। एक लाख में आप एक पद लेने के लिए तैयार हैं या नहीं है, क्योंकि वैकेंसीज निकलेंगी। अब संदेह करना, डाउट करना या सोचना कि पता नहीं अभी भी होगा कि नहीं होगा, अब ये गलत हो जाएगा। तो मेरा बस एक ही सजेशन है कि आप तैयारी शुरू कर दो, ठीक है। बाकी फिर यहां पे और कोई चीज आपको बताने लायक नहीं है, इसको सब आप देख लेना, है ना। कुल मिला के सबकी प्रक्रिया चल रही है और बहुत जल्दी आपको खबरें सुनने को मिलेंगी, ठीक है जी। ये जरूर आप पढ़ लीजिए जो अभी डिसीजन हुआ है, भर्ती की प्रक्रिया क्या रहेगी। ऐसे वर्ग जिनमें रिक्त पद एक से लेकर पचास तक है उनको एक बार में किया जाएगा। ऐसे वर्ग जिनमें इक्यावन से पांच सौ तक है उन्हें दो चरणों में किया जाएगा, फिफ्टी परसेंट इस साल बाईस तेईस में, फिफ्टी परसेंट तेईस चौबीस में। और ऐसे जहां पांच सौ से अधिक है उनको तीन भागों में बांट के बाईस तेईस, तेईस चौबीस और चौबीस पच्चीस, ऐसे आप उसको तीन भागों में यहां पे देखेंगे। सॉरी पच्चीस नहीं, बाईस तेईस, तेईस चौबीस, पचास प्रतिशत, और इसके बाद छेसठ से अधिक, छेसठ प्रतिशत से अधिक रिक्त पद होने पर तीन वर्षों में तैंतीस तैंतीस प्रतिशत भरे जाएंगे। यानी प्रक्रिया अगले तीन वर्षों तक चलेगी। ये अब आप इसके लिए निश्चिंत रह सकते हो। लेकिन सबसे ज्यादा पद दो हज़ार तेईस में आएंगे, ये एकदम परम सत्य है जो हम बोल सकते हैं। देखो दैनिक भास्कर ने भी एक बहुत अच्छी रिपोर्ट बना के दी थी, इसका आप स्क्रीनशॉट जरूर ले लें। कल का जो एक लाख पदों का पूरा नोटिस निकला है, कितने पद एक्चुअल में उसमें खाली दिखाए गए हैं वो यहां है। जनजाति प्राथमिक शिक्षक, स्कूल शिक्षा प्राथमिक शिक्षक, आप इसको ध्यान से देख सकते हो, ग्यारह हजार नौ सौ पांच, सात हजार चार सौ, प्रयोगशाला शिक्षक, प्राथमिक खेलकूद के शिक्षक, वन रक्षक सत्रह सौ बहत्तर, ए एन एम पच्चीस छिहत्तर, महिला नर्स, पंचायत patwari, patwari की भर्तियां कम है, है ना, वन रक्षक की भर्तियां कम है लेकिन थोड़ी ज्यादा निकलेंगी, ये आप देख लेना, है ना, पद बढ़ेंगे बाद में। कृषि विस्तार अधिकारी, तो इतने पद फिलहाल खाली हैं और इनके नोटिफिकेशन के जारी होने की संभावना बहुत जल्द है, है ना। दैनिक भास्कर ने एक बहुत अच्छी रिपोर्ट बनाई थी कि प्रथम श्रेणी में कितने पद हैं, द्वितीय में कितने, तृतीय में, चतुर्थ में, इतने पद टोटल मध्य प्रदेश में हैं और उसमें से किस श्रेणी में कितने पद खाली हैं, एक लाख चौदह हजार, है ना। जो भर्तियां होनी है वो लगभग एक लाख चौदह हजार की होनी है। ये और डिटेल में है, मैं आपको बताता हूं। ये मैंने सिस्टम आपको समझा दिया, लेकिन आप एक बात समझें कि ऐसा नहीं हो सकता ना कि मान लो चार सौ वैकेंसी है तो हर साल पचास पचास निकलेगी, ऐसा नहीं है, वो उसको इकट्ठा करके निकालेंगे, ये एक अलग चीज है। लेकिन इतने कम में पद अगर निकालेंगे तो भर्तियां वर्षों तक चलती रहेगी, तो ऐसा नहीं होगा। ये कुछ चीजों पे लागू होगा, लेकिन जहां भर्तियां ज्यादा होंगी वहां इकट्ठी भर्तियां निकलेंगी।
ठीक है, तो ये सारी चीजें मैंने आपको समझा दी, इसमें ज्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। आपको बस एक चीज सोचना है कि आपको तो एक वैकेंसी एक पोस्ट चाहिए, आप तो उस पे काम करो। इस साल 2023 बहुत अच्छा मौका है, बहुत वैकेंसीज निकलेंगी, वैकेंसीज आगे भी निकलेगी, अगले तीन साल तक का उन्होंने बता दिया, लेकिन संख्या बहुत कम होगी। 2023 में सबसे ज्यादा संख्या में वैकेंसीज निकलेंगी। इसी में आपको जो करना है वो करना है, पूरी ताकत पूरी जान दो, 2023 की निकलने वाली भर्तियों में लगाना है। उसके लिए काम आज से शुरू करना पड़ेगा, यह सबसे महत्वपूर्ण है। देखिए यहाँ पे पूरा ये चार्ट है, मैं आपको बिल्कुल टाइम आपका वेस्ट नहीं करूँगा, आपके टाइम की भी वैल्यू है और मुझे मेरे टाइम की भी वैल्यू लगती है। यहाँ पे ये सब पीडीएफ में दिया है, आप खूब पढ़ लेना आराम से कि आबकारी आरक्षक 1023 टोटल पद हैं, उसमें से कितने स्वीकृत, कितने किस कैटेगरी में मिलेंगे, संतावन प्रतिशत की स्वीकृति करी, चार सौ बासठ पर भर्तियाँ जो हैं इसकी निकलेंगी। ये देखो patwari को देख लो, ये है आपका patwari तृतीय श्रेणी का राजस्व विभाग के अंतर्गत बीस हजार अड़तीस पद टोटल होते हैं, लेकिन उसमें से कितने की भर्तियाँ निकालने का भी प्लान किया गया है, सोलह सौ अड़तीस का पद बढ़ेंगे, मैं फिर बोल रहा हूँ आपको, है ना। इसके बाद अगर आप देखेंगे, अच्छा इसमें जैसे आबकारी उप निरीक्षक है, इसके मात्र 122 पदों को स्वीकृति मिली है। MP POLICE के इसमें कोई चर्चा नहीं की गई है, चाहे एसआई हो या constable हो, constable की साढ़े सात हजार भर्तियाँ हंड्रेड परसेंट निकलनी है। एसआई के कितने पद निकलेंगे अभी नहीं बताए जा सकते, लेकिन वो इससे बाहर है, वो पुलिस विभाग का एक अलग डिपार्टमेंट हो गया, तो वो भर्तियाँ भी निकलेंगी जो यहाँ पे नहीं दिखाई गई है, लेकिन उसके एग्जाम्स होंगे, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे तो वन रक्षक के ये सत्रह सौ बहत्तर में सारी चीजें आपको दिखा चुका हूँ, इसलिए आपका इसमें बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। यहाँ सब दिया हुआ है, ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी, माध्यमिक शिक्षक, गायन वादन वाले, खेल कूद वाले, माध्यमिक शिक्षक, पढ़ाने लिखाने वाले 9400, ये सारी चीजें आपको दी हुई है। ये मैं आपको बता चुका हूँ, इनको आप थोड़ा ध्यान से भले वीडियो को रोक के पढ़ लेना। ये पूरा डिटेल में है कि स्वास्थ्य विभाग, उच्च शिक्षा विभाग, आयुष विभाग, तकनीकी शिक्षा, विज्ञान, विमानन, पीएचई, जनसंपर्क, औद्योगिक नीति, ये कौन से हैं? फर्स्ट क्लास, प्रथम श्रेणी में कितने स्वीकृत पद हैं, कितने खाली हैं, कितने की भर्ती होनी है, ये दिया है। इसी प्रकार सेकंड क्लास स्कूल शिक्षा विभाग में सबसे ज्यादा पदों पे भर्ती होगी, यानी वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन सबसे ज्यादा भर्तियाँ जो है, वर्ग एक और वर्ग दो स्पेशली सबसे ज्यादा भर्तियाँ इस साल निकलनी है और उसकी तैयारी हम आपको बहुत अच्छे से कराएँगे, ठीक है। गृह विभाग, जेल विभाग, सब आप पढ़ लेना, मैं आपको बिल्कुल भी इसमें ज्यादा नहीं बताऊँगा, है ना। फिर इसके बाद ये कौन सा है, ये भी इसी का सेकंड पार्ट है, ये सारे विभाग की पूरी जानकारी दी हुई है। थर्ड तृतीय श्रेणी, जिसके बारे में कल पूरा ये जो थर्टी सेवन पेज की पीडीएफ आई थी, ये उसी की समरी है, यहाँ सब कुछ दिया हुआ है। बहुत विभाग है यार, बहुत विभाग है उसके अंतर्गत, हर चीज में कितने पद हैं, कहां है, वो सब की जानकारी उसमें आपको दी हुई है, है ना। ये फोर्थ ग्रेड है, इसमें सारी चीजें आपको दी हुई है, ये उसी का सेकंड पार्ट है। तो ये चीजें हैं भैया।
अब मेन मुद्दे की बात करते हैं कि क्या मतलब निकला सर इन सब चीजों का। पहली बात, एक लाख भर्तियों का सरकार ने पूरा बता दिया कि एक लाख पद कौन-कौन से होंगे। दूसरी बात, पांच प्रतिशत से ज्यादा की लिमिट नहीं थी कुल खाली पदों का, वो लिमिट हटा दी, अब वो उससे ज्यादा पदों की भर्तियां कर सकते हैं। तीसरी बात, प्रोसेस तेज चल रही है, नोटिफिकेशंस बहुत जल्दी आएंगे। चौथी बात, दो हज़ार तेईस में सबसे ज्यादा वैकेंसीज आएंगी, लेकिन चौबीस में या पच्चीस में उसके तुलना में कम वैकेंसीज आएंगी, ठीक है। और अंतिम बात कि अब खुद से ये पूछना शुरू कर दो कि हम कितने तैयार हैं, है ना। बाकी सब जगह माथा पचाना बंद करो, दिमाग लगाना बंद करो, पढ़ाई चालू करो। Maths, reasoning, Hindi, English, GS, science, MP GK और करंट अफेयर्स, ये कॉमन विषय हैं जो लगभग सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आपको इन पे काम करना है। किसी में कंप्यूटर आएगा, किसी में पंचायती राज आएगा, एक एक दो दो सब्जेक्ट इधर उधर होते हैं। कॉमन विषयों पे काम करना चालू करो। patwari की तैयारी करनी है, हर चीज के सिलेबस के वीडियो मेरे यूट्यूब पे उपलब्ध हैं, फिर भी चाहते हो तो मुझे बता देना, फिर से मैं वीडियो बना दूंगा। सिलेबस को देखो किसमें क्या पूछा जाएगा और उसकी तैयारी चालू कर दो, है ना। क्योंकि वैकेंसी जब निकलेगी समय कम रहेगा, आप एक दो महीने में कुछ नहीं कर पाओगे। अभी से शुरू कर दो अगर दो हज़ार तेईस में आपको नौकरी लेना है मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश में, है ना। वैकेंसीज अच्छी खासी निकलेंगी, प्रक्रिया तेज चल रही है और बहुत जल्दी आपको कुछ अच्छी चीजें सुनने को मिलने वाली है, कोई ना कोई नोटिफिकेशंस आने वाले। फिर मत बोलना कि सर एक महीने में बता दो कैसे तैयारी करनी है, एक महीने में कैसे एग्जाम निकाले, हम आपकी मदद नहीं करेंगे, ना कर सकते हैं, ठीक है जी। बाकी इसकी पीडीएफ मैंने TELEGRAM पे शेयर कर दी है और कल रविवार रात आठ बजे हम सारे नए बैचेस की घोषणा करने वाले हैं। आप बहुत डिमांड कर रहे थे, मध्य प्रदेश पुलिस constable हो, चाहे आबकारी आरक्षक हो या एसआई हो, patwari हो, सबके नए बैचेस की कल मैं घोषणा करने वाला हूं। कितनी फीस रहेगी, कब से चालू होंगे, कौन पढ़ाएंगे, क्या-क्या रणनीति रहेगी, सब चीजों की जानकारी कल रात आठ बजे मैं देने वाला हूं। उसमें आप सब लोग आ जाना, है ना। और बहुत कम फीस में घर बैठे हम आपको बहुत अच्छी तैयारी करा देंगे। Indore आ सकते हो तो भी ठीक, नहीं आ सकते हो तो भी। आपने देखा है कि अभी MP POLICE में हजारों की संख्या में बच्चे निकले और सब लगभग ऑनलाइन पढ़ने वाले थे। तो अगर जुनून है आपके अंदर, थोड़ी बहुत भी आपकी क्षमता है, तो बाकी हम आपको सही कर देंगे, बस आपको मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन घर बैठे आपकी तैयारी करा देंगे और बहुत शानदार तरीके से सिलेक्शन वाली पढ़ाई कराएंगे। तो नए बैचेस की इंफॉर्मेशन के लिए कल रात हम मिलेंगे। बाकी विनर्स की सभी चैनल को सब्सक्राइब करो, विनर्स की ऐप को पहले से डाउनलोड करके रख लो और उस पर बहुत सारी चीजें आपके लिए निःशुल्क उपलब्ध है। कोई कोर्स खरीदना है, पेड कोर्सेज में आपको सारी चीजें दिख जाएंगी। अगर अभी भी कोई डाउट है, कोई दिक्कत परेशानी है, कमेंट करके मुझे बता देना, फिर से आपके लिए एक वीडियो बना देंगे। लेकिन जो काम की बातें थी वो मैंने आपको बता दी। बाकी आधे आधे घंटे, एक एक घंटे के वीडियो बनाने से, देखने से बहुत कंफ्यूजन होगा, क्योंकि आपको जो सुनना है वो मैंने बता दिया है ना। अब इससे ज्यादा आप सुनोगे तो आप बेवजह कंफ्यूज होंगे। छोड़ो टाइम बर्बाद करना, पढ़ाई लिखाई करो और अपने आप को मजबूत करो, बस यही मैं आपको सजेस्ट करूंगा। बाकी फिर आपकी इच्छा है। मिलते हैं जल्द ही नए वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you.